हेलो फ्रेंड्स, मैं R B Yadav स्वागत करते हैं आप सभी का इस नए वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, फाइव चैप्टर का हम लोग आज पांचवा नंबर वीडियो देख रहे हैं, जिसमें एक ऐसे क्वेश्चन को शामिल किए हैं जो आपके एग्जाम के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण होता है। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि आज हम कौन सा क्वेश्चन देखने वाले हैं और किस तरह का कंसेप्ट उसमें यूज करने वाले हैं। दोस्तों देखिए, क्वेश्चन है कि आठ के प्रथम पंद्रह गुणजों का योग ज्ञात करें। क्वेश्चन देखने में सिंपल है, लेकिन ये क्वेश्चन आपको अनेकों बार पूछा जाता है और पूछने की संभावना भी है। क्वेश्चन एग्जाम में कभी भी जो आता है वो कोई भी जो है लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आता है या फिर जो है कोई ज़्यादा कंसेप्चुअल क्वेश्चन नहीं आता है, ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आता है। और ख़ास करके ये सब क्वेश्चन आपको दो नंबर में देखने को मिलेंगे। तो दो नंबर में जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है उतना ये नहीं होता, हाई फाई क्वेश्चन नहीं होता, सिंपल सा ही क्वेश्चन होता है। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को आखिर किस तरह से हम लोग हल करेंगे। आठ के प्रथम पंद्रह गुणजों का योग ज्ञात करें। आपको सबसे पहले पता होना चाहिए दोस्तों कि आठ के प्रथम पंद्रह गुणज, गुणज क्या होता है। सीधे समझिए कि आठ के पहाड़ा को आपको पंद्रह बार पढ़ना है। आठ के पहाड़ा को कितना बार पढ़ना है? पंद्रह बार। गुणज का अर्थ ही होता है कि आठ, आठ का फिर अगला गुणज होगा सोलह, सोलह का फिर अगला होगा चौबीस, इस टाइप का। तो सीधा सिंपल समझिए, इस क्वेश्चन को हम बिना एपी के कंसेप्ट को यूज किए हुए भी बना सकते हैं। कैसे? आठ के, आठ के पहाड़ा को आप पंद्रह बार पढ़ दीजिए और सभी को क्या कीजिए, जोड़ दीजिए। तो बिना जो है एपी के कंसेप्ट से भी आप इसको बना सकते हैं। लेकिन एपी के कंसेप्ट को यूज करते हुए किस तरह जो है इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, सो देखिए। आठ का जो है हमें गुणज लेना है, तो आठ का सबसे पहला गुणज क्या होगा, आठ होगा। उसके बाद आठ का दूसरा गुणज क्या होगा, आठ दूनी सोलह, आठ त्रिक चौबीस, और इसी तरह हमको बढ़ते जाना है और पंद्रह टर्म लेना है। टर्म कितना लेना है, पंद्रह। जैसे यहाँ पे तीन टर्म ले चुके हैं और इसी तरह से हमको कितना टर्म लेना है इसका, आठ के गुणजों का पंद्रह तक हमको जाना है, आठ के पंद्रह गुणज को शामिल करना है और उस सभी को क्या कर लेना है, योग ज्ञात करना उस सभी का। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि इस एपी के मदद से हम क्या निकाल सकते हैं, ए निकाल सकते हैं। ए का वैल्यू कितना है, आठ। इसके बाद हम इस एपी की मदद से डी भी निकाल सकते हैं, A two minus A one, यानी कि सोलह माइनस आठ, तो डी का वैल्यू आ जाएगा आठ। और यहाँ पे कहा जा रहा है पंद्रह गुणज, यानी कि हमारा जो नंबर ऑफ टर्म होगा, पदों का जो संख्या होगा वो कितना होगा, पंद्रह। यानी कि हम कह सकते हैं कि एन का जो वैल्यू होगा वो कितना होगा, पंद्रह होगा। एन का वैल्यू कितना होगा, पंद्रह। इसीलिए आप, आप समझ, समझिए कि आपको एस एन निकालना है। क्या निकालना है, एस एन। एस एन मतलब आठ के पंद्रह गुणजों का योग, एस एन मतलब एन पदों का योग, और यहाँ पर एस एन का जो फार्मूला आप लोग जानते हैं एन बट्टा two into two A plus N minus one into D. तो एन एस एन यानी कि, और एन का वैल्यू आपको दिख रहा है कि ये पंद्रह है, यानी कि सीधा सिंपल समझिए कि इस ए पी के पंद्रह पदों का योग आपको क्या करना है, निकालना है। इस ए पी के पंद्रह पदों का योग, तो एन का वैल्यू यहाँ पर हम पंद्रह रख देंगे, बट्टे टू, टू इंटू ए, ए का वैल्यू आप देख रहे हैं आठ निकाले हैं, प्लस एन, एन का वैल्यू पंद्रह, पंद्रह minus one into D, D का वैल्यू जो है आप आठ निकाले हैं तो आठ रख दीजिए। अब पंद्रह बट्टे टू इंटू आठ दूनी सोलह प्लस, तो दोस्तों अगर हम यहाँ पर पंद्रह में से एक घटाते हैं तो होगा चौदह, और चौदह को आठ से गुना करते हैं तो चौदह अट्ठे एक सौ बारह, यानी कि अब क्या करेंगे इसको पंद्रह बट्टे दो कोष्ठ हटाएंगे तो गुना हो जाएगा, और इस दोनों को जोड़ दीजिए तो दो और छः आठ, एक और एक दो और ये एक। अब आप देख रहे हैं कि दो से अगर इसको आप काटेंगे कोना कोनी तो क्या होगा, दो छक्के बारह और दो चौका आठ, चौंसठ से यानी कि पूरा पूरा क्या होगा ये कट जाएगा। अब आपको क्या करना है, पंद्रह गुने चौंसठ, तो पंद्रह को सिंपली आपको क्या कर लेना है, चौंसठ से गुना कर लेना है, पंद्रह गुने चौंसठ, चार पंचे बीस का जीरो हासिल दो, पाँच छक तीस और दो बत्तीस, और इसके बाद चार छः का छः, जीरो चार दो छः, छः तीन नौ, नौ सौ साठ, यानी कि नौ सौ साठ क्या होगा आपका आंसर। यानी कि आठ के प्रथम पंद्रह गुणज को अगर हम जोड़ेंगे तो कितना आएगा हमारा आंसर, नौ सौ साठ। दोस्तों आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर वीडियो हल्का भी अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। और अभी तक आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब के लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड करे तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.